नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके ही यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में हम बात करेंगे, आज D U N C W E B ने अपनी थर्ड कट ऑफ लिस्ट को जारी कर दिया है। तो चलिए इस वीडियो में हम उसके बारे में बात करेंगे। इसके लिए आपको admission dot U O D dot A C dot in पे आना है। उसके बाद ऐसे ही आप स्क्रॉल करेंगे, आप लेफ्ट साइड पे देख पाएंगे कि NCWEB का ऑप्शन आ रहा है। आप वहाँ पे क्लिक करें और स्क्रॉल करके आप थोड़ा सा नीचे आएँ, आपको यहाँ पर NCWEB की थर्ड कट ऑफ लिस्ट दिख जाएगी। यहाँ पे इसकी प्रेस रिलीज है। अगर आप बीए प्रोग्राम में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे क्लिक करके अपनी कट ऑफ को डाउनलोड करना है, और अगर आपको बीकॉम की देखनी है तो आप यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं। आप स्क्रॉल करके अगर नीचे आते हैं तो आप यहाँ से NCWEB online under graduate admission schedule को आप देख सकते हैं। पहले मैं इसको भी यहाँ से ओपन कर लेता हूँ, वेबसाइट पे आता हूँ, यहाँ से एक बार प्रेस रिलीज देख लेते हैं। थर्ड कट ऑफ लिस्ट जो बीए प्रोग्राम और बीकॉम कोर्सेज की है वो आज नौ नवंबर दो हज़ार बाईस को एडमिशन इन्होंने अपनी वेबसाइट पे डाल दी है, और जिसके एडमिशन चालू होंगे आपके दस नवंबर से, यानी कि कल से। तो चलिए हम बीए प्रोग्राम की कट ऑफ लिस्ट को देखते हैं। आप यहाँ देख पा रहे होंगे कि थर्ड कट ऑफ लिस्ट है बीए प्रोग्राम की। अगर आप B A program economics plus political science में आप एडमिशन लेना चाहते हैं और आप जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट हैं तो आदित्य महाविद्यालय में आपको तिहत्तर परसेंट में आपका एडमिशन हो जाएगा। ये जो कट ऑफ है वो आपकी बेस्ट फोर की काउंट होती है। इसी तरीके से अगर आप मिरांडा हाउस में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपकी सत्तासी परसेंट होने चाहिए। इस तरीके से आप अपनी कट ऑफ को देख सकते हैं। ऐसी सेम बीए प्रोग्राम अगर हिस्ट्री और पॉलिटिकल साइंस का कॉम्बिनेशन लेना चाहते हैं तो आदित्य महाविद्यालय में आपका जनरल कैटेगरी में बहत्तर होना चाहिए, और यही सेम मिरांडा हाउस में आपकी नवासी परसेंट होना चाहिए। अगर हम पिछली सेकंड कट ऑफ से इसको मैच करते हैं तो हम देख पाएंगे कितने परसेंट ये डिक्रीज हुई है। जैसे आदित्य महाविद्यालय में अस्सी थी आपकी सेकंड कट ऑफ में, जो कि थर्ड कट ऑफ लिस्ट में आपका आपकी होगी तिहत्तर, आपकी सेवन परसेंट डिक्रीज हुई है। अगर आपकी कम है तो आप वेट करें, अभी एक स्पेशल कट ऑफ निकलेगी, उसके बाद अभी फोर्थ कट ऑफ भी निकलेगी। देखिए जैसे एग्जाम शेड्यूल मैंने आपको सबसे पहले डाउनलोड करके दिखाया था, first cut off, second cut off, जैसे थर्ड कट ऑफ का आपका डिक्लेरेशन आज है। अप्लाई के लिए आप कल मॉर्निंग दस नवंबर से दस बजे के बाद से कर सकते हैं, जिसकी है ग्यारह नवंबर तक के आपको करना है। उसके बाद ग्यारह नवंबर के बाद बारह नवंबर दो पाँच बजे तक के आपके पास अप्रूवल आ जाएगी आपकी वेबसाइट पे, आप वहाँ पे जाके इसको चेक कर सकते हैं। और पेमेंट आपको लास्ट तेरह नवंबर पाँच बजे तक की करनी है।
ऐसे आप देख पाएंगे स्पेशल कट ऑफ भी आएगी, उसके बाद फोर्थ एडमिशन की भी कट ऑफ आएगी और फिफ्थ भी आएगी। अगर आपकी इसमें नहीं आ रहा तो आप वेट करें, अभी और भी कट ऑफ रिलीज होनी है। इस तरीके से आप देख पाएंगे। अब हम देखते हैं बीकॉम स्टूडेंट्स की। अगर आप बीकॉम में एडमिशन लेना चाहते हैं तो सेम आदित्य महाविद्यालय में आपकी सेवेंटी फोर पे कट ऑफ गई है और आर्यभट्ट पे सेवेंटी नाइन। इसी तरीके से आप मिरांडा हाउस या हंसराज में देखना चाहते हैं तो मिरांडा हाउस की अट्ठासी है जनरल कैटेगरी की और सेम सत्तासी है आपकी हंसराज कॉलेज की। अगर हम पिछली कट ऑफ से इसको कंपेयर करते हैं तो आपकी यहाँ पे सेकंड कट ऑफ इक्यासी थी जो कि अब चौहत्तर हो गई, आपकी सात परसेंट डाउन हुई है। अगर आपका इसमें भी नंबर नहीं आ रहा तो आप वेट करो, अभी और भी कट ऑफ निकलेगी। और ये बेस्ट फोर की कॉम्बिनेशन होता है इसमें कट ऑफ में। तो इस तरीके से आप अपनी कट ऑफ को चेक कर पाएंगे। अगर आपका यहाँ पे अप्लाई का ऑप्शन आ रहा है तो आप मेरी पहली वीडियो देख लीजिए, उसमें मैंने आपको बताया कि आपको कैसे प्रोसेस को आगे फॉलो करना है। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं, कैसे आपको लॉगिन करना है, कहाँ से अपना कॉलेज सिलेक्ट करना है, कैसे आपको अपना कोर्स सिलेक्ट करना है और कहाँ कैसे आपको सबमिट करना है। आप मेरी फर्स्ट वीडियो देखें जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।